चलिए देखिए, आपका भौतिक विज्ञान का दूसरा चैप्टर है आपका गोली पृष्ठों पर प्रकाश का परावर्तन। गोलीय पृष्ठों पर प्रकाश का परावर्तन, गोली पृष्ठों पर प्रकाश का परावर्तन, यानी कि आपने समतल पृष्ठों पर प्रकाश का परावर्तन पढ़ चुके हैं। समतल पृष्ठों पर प्रकाश का परावर्तन आपने पढ़ चुके हैं। अब आपको पढ़ना है गोली पृष्ठों पर प्रकाश का परावर्तन, reflection of light on spherical surface, reflection of light on spherical surface. पहला हेडिंग है आपका गोलीय दर्पण। पहला हेडिंग है गोलीय दर्पण, इस भाई स्फेरिकल मिरर, स्फेरिकल मिरर, गोलीय दर्पण। गोलीय दर्पण किसे कहते हैं हम? गोली भाई दर्पण। जब भाई जब किसी कांच के खोखले गोले को काट कर उसके एक पृष्ठ पर चांदी की पालिश या कलई कर दिया जाए तो प्राप्त दर्पण ही गोली दर्पण कहलाता है। बोलो भाई, जब किसी कांच के खोखले गोले को काटकर उसके एक पृष्ठ पर चांदी की पालिश या कलई कर दिया जाए तो प्राप्त दर्पण ही गोली दर्पण कहलाता है। और आलसी लोगन के लिए परिभाषा भी है। आलसी लोगन के लिए क्या परिभाषा है? जब ऐसा दर्पण जिसका परावर्तक तल गोली हो, गोली दर्पण कहलाता है। भाई ऐसा दर्पण जिसका परावर्तक तल, परावर्तक तल का मतलब जिस पृष्ठ से प्रकाश का परावर्तन होता है, ऐसा दर्पण जिसका परावर्तक तल गोली हो, गोली दर्पण कहलाता है। गोली हो, हमने बताया जब किसी कांच के खोखले गोले को काट कर, देखिए कांच का खोखला गोला है, कांच का खोखला गोला है, जब किसी कांच के खोखले गोले को काट कर, जब किसी कांच के खोखले गोले को काट कर, हमने काट दिया, देखा मिटाने का मतलब काट दिए भाई। जब किसी कांच के खोखले गोले को काट कर उसके एक पृष्ठ पर, एक पृष्ठ का मतलब चाहे यहाँ कहती, चाहे दबे तल पर, चाहे उभरे तल पर, एक कहती का मतलब ही, जब किसी कांच के खोखले गोले को काट कर उसके एक पृष्ठ पर चांदी की पालिश या कलई कर दिया जाए तो प्राप्त दर्पण ही गोली दर्पण कहलाता है। जैसे देखिए हमने इसे उठाया, यह वाला भाग हमने यहाँ लिखा ना भाई, ठीक से नहीं बना तो हम ठीक से बना रहे हैं भाई।
देख रहे हैं आप। अब देखिए यहाँ कहती पालिश, दबे तल पर पालिश कर रहे हैं ना भाई। हमेशा प्रकाश बाएं साइड से डाला जाता है, हमेशा प्रकाश बाएं साइड से डाला जाता है। अब देखिए प्रकाश पड़ा बाएं साइड से ना भाई, ये आपतित किरण, इस किरण का क्या नाम है? आपतित किरण। और जो टकरा कर लौटा उसे परावर्तित किरण, परावर्तित किरण। किसी को परेशानी? यह बीच वाली चीज क्या है? अभिलंब। क्या है? अभिलंब। बीचों बीच निकल गया इधर। इसके विषय में बाद में हम जानकारी देंगे। इस भाई आगे लाइन कहाँ है, वक्रता केंद्र, तमाम चीज है, पहले आप जानिए यह कौन दर्पण है। देखिए इधर, अगर प्रकाश का परावर्तन गोलीय दर्पण के उभरे हुए तल से होता है तो उत्तल दर्पण, नाम है उभरा तब उत्तल दर्पण। यह कौन दर्पण है? उत्तल दर्पण, उत्तल दर्पण। अब इनका परिभाषा आपको जानना चाहिए। जब प्रकाश का परावर्तन, जब प्रकाश का परावर्तन गोली दर्पण के उभरे हुए तल से होता है तो उत्तल दर्पण कहलाता है। कितने लोग कह सकते हैं? वाह भाई वाह। जब प्रकाश का परावर्तन, टोपी वाले आप इधर उधर देख रहे हैं, हाथ नहीं उठाए थे। जब प्रकाश का परावर्तन, परावर्तन का मतलब कि टकराकर लौटना, बात समझने का प्रयास कीजिए। जब प्रकाश का परावर्तन गोली दर्पण के उभरे हुए, यहाँ कहती दबा तल, वहां कहती उभरा। जब प्रकाश का परावर्तन गोली दर्पण के उभरे हुए तल से होता है तो उत्तल दर्पण कहलाता है। कितना बढ़िया परिभाषा, लड्डू समोसा का पाए भाई परिभाषा की। बोलो भाई, जब प्रकाश का परावर्तन गोली दर्पण के, हमने समतल दर्पण नहीं कहा, कहा कि गोली दर्पण है, कांच के खोखला गोला को काटा गया है। जब प्रकाश का परावर्तन गोली दर्पण के उभरे हुए तल से होता है तो उत्तल दर्पण कहलाता है। अंग्रेजी में इनको क्या कहते हैं? कॉन्वेक्स मिरर, कॉन्वेक्स मिरर। अंग्रेजी वर्ड पर भाई पकड़ बनाइए आप, पकड़ बनाइए। जैसे भाई भोजन बनाने वाले चिमटा से रोटी का पकड़ बनाते हैं, रोटी पकड़कर उसकी भाई सिकाई करते हैं, वैसे ही आपको परिभाषा पर पकड़ बनाना चाहिए। हमने बताया आपको पहले गोली दर्पण क्या है, गोली दर्पण क्या है? जब किसी का दो परिभाषा हमने बताया गोली दर्पण का, जब किसी कांच के खोखले गोले को काट कर उसके एक पृष्ठ पर चांदी की पालिश या कलई कर दिया जाए तो प्राप्त दर्पण ही गोली दर्पण कहलाता है। अब इसी को हमने यहाँ लेकर आए ना भाई, याद है ई वाला पार्ट समझ लीजिए, हमने हमने भाई यहाँ रखा, उभरे तल पर भाई उभरे तल से प्रकाश का परावर्तन हो रहा है, दबे तल पर पालिश हमने देखिए इधर देखिए पालिश दबे तल पर है, चांदी की पालिश दबे तल पर लगाए हैं जिससे चोर भी ना देखें। चांदी की पालिश लगी है भाई, चोर भी जुगाड़ सेट कर सकते हैं, सर जी चांदी की पालिश लगाए हैं और ग्रीन बोर्ड तोड़ना स्टार्ट करें तो अच्छी बात नहीं भाई। देखिए इधर, यानी कि जब प्रकाश का परावर्तन गोली दर्पण का, गोली दर्पण का पार्ट है, गोली दर्पण के उभरे हुए तल से होता है तो उत्तल दर्पण कहलाता है। इस चित्र में हर एक बात जानना चाहिए। इस बीचों बीच लाइन को न भाई आप, या प्रकाश का परावर्तन है, बीचों बीच अभी मुख्य अक्ष के विषय में बताएँगे हम। देखिए यह आपतित किरण हुआ और यह परावर्तित किरण हुआ। अब इसके बाद देखिए इस पर पालिश हो हुआ है, अब इस पर पालिश कर रहे हैं। इसका चित्र भाई साहब हम यहाँ बना रहे हैं। देखिए यहाँ दबे तल पर पालिश हुआ था ना भाई, दबे तल पर पालिश हुआ था, उभरे तल पर नहीं। और इस समय उभरे तल पर हम पालिश कर रहे हैं। उभरे तल पर पालिश करेंगे तो दबे तल से प्रकाश का परावर्तन होगा ना भाई। अब देखिए प्रकाश के किरण हमेशा बाएँ साइड से डाला जाता है, वहां कहती हम तीर नहीं बना रहे हैं, जानिए यह बार बार कह रहे हैं, प्रकाश हमेशा बाएँ साइड से डाला जाता है। जब किसी वस्तु का प्रतिबिंब प्राप्त करना होता है तो वस्तु को हमेशा बाएँ साइड रखा जाता है। धीरे धीरे जानेंगे। या देखिए प्रकाश पड़ा फिर टकरा कर लौटा, जौन प्रकाश की किरण पड़ती है उस किरण का, इस किरण का नाम है आपतित किरण। और जौन बेचारा टकरा कर लौट जाता है, चोट को सह नहीं पाता है, उसका नाम है परावर्तित किरण। परावर्तित किरण चोट को सह नहीं पाता है। जैसे कहा जाता है जो पत्थर, जो पत्थर चोट को सह लेता है वो तो शंकर बन जाता है, जो पत्थर चोट को सह नहीं पाता वो कंकड़ बन जाता है। बोलो भाई, लोग मूरत भाई चोट को भाई पीट पीट के बनाते हैं, अगर जो पत्थर चोट को सह लिया वो तो शंकर बन गया, किसी की मूर्ति बन गया, लोग पूजा पाठ करेंगे। और जो कंकड़ बन गया उसके ऊपर भाई लोग पैर घिसते हुए आगे बढ़ेंगे। बोले ऐसा ही देखिए यह क्या हुआ, अभिलंब खींचा हमने, कहने का मतलब अब देखिए इसको हम अवतल अवतल दर्पण बोलते हैं। अंग्रेजी में कानकेव मिरर, भाई कानकेव मिरर बोलते हैं इनको हम, कॉन्वेक्स मिरर, कानकेव मिरर, अंग्रेजी वर्ड पर पकड़ बनाइए, कानकेव मिरर। अब देखिए, अब यह अवतल दर्पण का परिभाषा हम कैसे बताएं भाई, बात तो बच गई ना भाई, अपने मन से निकालना चाहिए। जब प्रकाश का परावर्तन, जब प्रकाश का परावर्तन गोलीय दर्पण के दबे हुए तल से, एक महोदय जी उभरे हुए नाम ले रहे हैं, चित्र देखिए, चित्र से याद कीजिए, उत्तल से उभरा नाम बताए हैं, उत्तल उभरा, अवतल दबा, अवतल जना भाई, अवतल का मतलब अंदर दबा हुआ शब्द मुख में आ रहा है और उभरा जल्दी से आ रहा है, अवतल जना अंदर में एक गुब्बारा टाइप बन रहा है, एक भाई जैसे लोग कपड़ा साफ करते हैं तो उड़ जाता है फेन टाइप। अवतल दर्पण कॉनकेव मिरर, यानी कि जब प्रकाश का परावर्तन गोली दर, प्रकाश का परावर्तन देखा यहाँ कैसे हो रहा है दबे तल से, परिभाषा बना लेना चाहिए। कई लोग बता सकते हैं परिभाषा भाई? वाह भाई वाह, बिना बताए, बिना बताए सब के सब लोग, टोपी वाले भाई हाथ नहीं उठाए हैं, ठंडी है इसके वजह से। जब प्रकाश का परावर्तन गोले दर्पण के दबे हुए तल से होता है तो अवतल दर्पण कहलाता है। हार्ड है, एक बार सुनिए और याद हो जाए। पहली बात याद करने की क्षम भाई, याद तो कीजिए मत, समझिए। जब प्रकाश का परावर्तन गोली दर्पण के दबे हुए तल से होता है तो अवतल दर्पण कहलाता है। बस इस पार्ट में बस इतना ही। अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों। धन्यवाद।